नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर। और आज हम बात करेंगे भाषा की संरचना को लेकर के। ठीक है तो भाषा विज्ञान के अंतर्गत भाषा संरचना एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है और इस विषय से लेकर के प्रतियोगी परीक्षाओं में, स्नातक, स्नातकोत्तर की परीक्षाओं में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं, बहुत सारे बहुविकल्पी प्रश्न इससे पूछे जाते हैं। इसके अलावा भाषा विज्ञान के अध्ययन करने से पहले हमें भाषा संरचना का ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। भाषा के संरचना के विषय में जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है। तो विभिन्न दृष्टियों से हमारा जो आज का विषय है बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप सभी लोग बहुत ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखेंगे और इस वीडियो में को आप समझने की कोशिश करेंगे भाषा की संरचना कैसी होती है। ठीक है तो सबसे पहले तो हम ये समझते हैं कि संरचना से क्या हमारा अभिप्राय है। तो हमारे आसपास जितनी भी वस्तुएँ होती हैं उनकी कोई ना कोई एक संरचना होती है। सारी वस्तुएँ, सारी चीज़ें जो हैं एक संरचना से मिलकर के बनी होती हैं, उनकी एक संरचना होती है। संरचना का मतलब होता है अलग अलग छोटी छोटी इकाइयाँ मिलकर के एक वस्तु का निर्माण करती हैं। जैसे मेरे पास ये पेन है, अब इस पेन की ही संरचना आप देख लीजिए। इस पेन में एक इसका कवर है, यानी कि इसको बंद, इसको प्रोटेक्ट करने वाला एक इसका ढक्कन है, इसके लास्ट में एक ढक्कन है। इसको अगर हम खोलते हैं तो इसके अंदर क्या है, इंक है, इंक को रिफिल के अंदर डाला गया है, फिर इसकी नोक है। तो ये सब मिल करके क्या है, एक संरचना बना रही हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, हम इसको पेन कहते हैं। ये हमें एक अर्थ देती है। ये संरचना हमें क्या, ये संरचना एक पेन कहने से हमें एक संरचना का एक अर्थ मिलता है। तो तब जाके ये संरचनाएँ जो हैं एक अर्थ हमें प्रदान करती हैं। तो इसी प्रकार जो हमारी भाषा की संरचना होती है उसमें भी विविध छोटी-छोटी इकाइयों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। भाषा की संरचना के उसी प्रकार आवश्यकता होती है जिस प्रकार हमें एक भवन निर्माण के लिए ईंट, सीमेंट, लोहा, मजदूर, कारीगर, पैसा, मनी इत्यादि की आवश्यकता होती है। वैसे ही एक भाषा निर्माण के लिए भी छोटी-छोटी इकाइयों की आवश्यकता होती है, जिसमें हमारी ध्वनि, शब्द, पद, वाक्य, प्रोक्ति और अर्थ आदि की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो भाषा संरचना के अंतर्गत हम इन सभी का अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले जिसका हम अध्ययन करेंगे वो है ध्वनि। तो ध्वनि जो है, ध्वनि की अगर हम बात करें या ध्वनि किसे कहते हैं, अगर हम ये बात करते हैं तो बहुत आसान सा उत्तर इसका है। आप लोगों ने अपने आसपास देखा होगा कि कभी आपने देखा होगा जब दो वस्तुएँ टकराती हैं तो एक कंपन, एक आवाज़, एक झनकार पैदा होती है। और वो जो कंपन, वो आवाज़ जब हमारे कानों तक पहुँचती है तो उसे हम क्या कहते हैं, ध्वनि कहते हैं।
तो लेकिन अगर हम भाषा विज्ञान में अगर हम बात करते हैं ध्वनि की, तो भाषा विज्ञान में हम मानव मुखोच्चारित ध्वनि का अध्ययन करते हैं। यानी कि ऐसी ध्वनियों का हम अध्ययन करते हैं जो कि मनुष्य के मुख से उच्चारित होती हैं, मनुष्य विभिन्न वाग अवयवों से जिसको उच्चारित करता है। इस प्रकार जो हमारी ध्वनि होती है वो भाषा की एक लघुत्तम इकाई होती है, लघुत्तम स्वतंत्र महत्वपूर्ण इकाई होती है। इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, क्योंकि बहुत बार ये प्रश्न आता है कि भाषा की सबसे लघुत्तम इकाई कौन सी है, सबसे छोटी इकाई कौन सी है। तो भाषा की सबसे छोटी और लघुत्तम इकाई जो है वो ध्वनि है। जब हम ध्वनियों का अध्ययन करते हैं तो हमारे सामने मुख्य रूप से दो प्रकार की ध्वनियाँ आती हैं। हम उसको दो वर्गों में विभाजित करते हैं, एक तो स्वर ध्वनि और दूसरी व्यंजन ध्वनि। अब जो स्वर ध्वनियों की अगर हम बात करें तो स्वर तो आप सभी को पता होंगे, लेकिन हम जब स्वर ध्वनि की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम सबसे पहले स्वर ध्वनि किसे कहते हैं उसकी बात करेंगे। तो भाषा की कुछ ऐसी ध्वनियाँ होती हैं जो कि स्वतंत्र रूप से उच्चारित होती हैं, इनको हम क्या कहते हैं, स्वर ध्वनियाँ कहते हैं। यानी कि जो स्वर ध्वनियों का उच्चारण जो है हम बिना किसी आ, आ, के प्रयोग के हम स्वतंत्र रूप से इनका उच्चारण कर सकते हैं। इसके अलावा क्या होता है कि स्वर ध्वनियों के उच्चारण में जो फेफड़ों से हमारी जो वायु बाहर निकलती है वो स्वतंत्र रूप में निकलती है, किसी प्रकार का अवरोध उसमें नहीं होता है, आ, किसी प्रकार की रुकावट उसमें हमें महसूस नहीं होती है। तो जब इसी को हम क्या कह देते हैं, हम इसे स्वर ध्वनि कहते हैं। इसके अलावा जो स्वरों का उच्चारण जो है हम लंबे समय तक कर सकते हैं, हम अधिक देर तक कर सकते हैं। यानी कि जैसे आपने देखा होगा संगीत के जो स्वर होते हैं जैसे आ, ई, तो बहुत लंबे लंबे समय तक स्वरों का उच्चारण कर दिया जाता है या किया जा सकता है। तो जिसमें ये विशेषताएं होती है उसको हम क्या कहते हैं, स्वर कहते हैं। अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग स्वर ध्वनियाँ होती हैं, उनके अलग-अलग संख्या होती है। लेकिन हम यहाँ पर उदाहरण के लिए हिंदी और अंग्रेजी को अगर लेते हैं तो हिंदी की जो हमारी स्वर ध्वनियाँ हैं वो हैं हमारी अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, ए, आई, ओ, औ और री। तो ये स्वर ध्वनियाँ जो हैं हमारी हिंदी में प्रचलित है। अंग और अह जो है हमारी स्वर ध्वनियों के अंतर्गत नहीं आती हैं, इसको आप विशेष ध्यान रखिएगा। हम स्वरों के अंतर्गत अंग अह को लेते हैं, लेकिन जब बात स्वर ध्वनियों की होती है तो वहाँ पर हम केवल औ तक के ही स्वर ध्वनियों को लेते हैं। इसको हम बाद में जब हम स्वरों को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे तो तब हम इसका अध्ययन कर लेंगे। अभी हम केवल ध्वनियों की बात कर रहे हैं।
तो इसके अलावा जब हम अंग्रेजी के जब स्वरों की हम बात करते हैं तो अंग्रेजी में केवल पाँच स्वर हैं, ए, ई, आई, ओ और यू. ठीक है, तो ये पाँच स्वर जो है वो अंग्रेजी के स्वर हैं और इनका भी उच्चारण हम लंबे समय तक कर सकते हैं, स्वतंत्र रूप से कर सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि स्वर ध्वनियाँ कैसी ध्वनियाँ हैं जिनका कि स्वतंत्र उच्चारण हो सकता है और जिनको कि हम, जिनका प्रयोग हम लंबे समय तक कर सकते हैं और जिनको उच्चारण करने में जो हमारी फेफड़ों से जो वायु निकलती है वो स्वतंत्र रूप से बिना अवरोध से बाहर निकल जाती है। अब दूसरे जो हमारे हैं व्यंजन ध्वनियाँ, अगर हम व्यंजन ध्वनियों की बात करते हैं तो हमारी जो व्यंजन ध्वनियाँ होती हैं वो उनका स्वतंत्र उच्चारण नहीं होता है। उनके उच्चारण में हमें स्वर ध्वनियों का सहयोग लेना पड़ता है, उनका उच्चारण में स्वर ध्वनियों का सहयोग अनिवार्य होता है। इसके अलावा जो फेफड़ों से हमारी वायु निकलती है वो वायु भी हमारे मुख के विविध भागों से अवरुद्ध होकर घर्षण के साथ बाहर निकलती है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, व्यंजन ध्वनि कहते हैं। जैसे हम क, ख, ग, घ, की, काई, को, काउ, कंक, ख, तो इस तरीके से हम अंत में जो है हम इनका उच्चारण जो है बिना स्वरों के हम नहीं कर सकते हैं। तो आप सभी को हम हिंदी की तो व्यंजन ध्वनियाँ आप सबको पता होंगी, क से लेकर के ज्ञ तक की जो ध्वनियाँ हैं वो व्यंजन ध्वनियों के अंतर्गत आती हैं। और इसके अलावा अंग्रेजी के भी जो हमारे वॉवल्स हैं, जो भी पांच वॉवल्स बताए थे, उनके अलावा जो सारे वर्ण हैं वो सारे व्यंजन ध्वनियों के अंतर्गत आते हैं। तो इसी प्रकार अलग-अलग भाषाओं की अलग-अलग स्वर ध्वनियाँ और अलग-अलग व्यंजन ध्वनियाँ होती हैं, लेकिन इन ध्वनियों की संरचना से ही क्या होता है, भाषा के निर्माण होता है। अब जो दूसरा महत्वपूर्ण भाषा संरचना में जो महत्वपूर्ण इकाई है वो है हमारी शब्द संरचना। ठीक है, तो ध्वनियों से फिर क्या होता है, शब्दों का निर्माण होता है। जो हमारे स्वर व्यंजन है इनसे ही क्या होता है, हमारे शब्दों का निर्माण होता है। जैसे क और र मिलकर के कर बन गया, जैसे आ और म मिलके आम बन गया। तो ऐसे विविध शब्दों का जो हमारा संरचना होती है वो इन वर्णों से मिलके बनती है। लेकिन इसके अतिरिक्त भी कुछ अन्य इकाइयाँ भी हैं जिनको अभी हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जो शब्द जो है वो भाषा की लघुतम, स्वतंत्र और सार्थक इकाई होती है। इसको आपने बहुत अच्छे से याद रखना है, क्योंकि अक्सर ये प्रश्न आता है कि भाषा की सबसे लघुतम सार्थक इकाई क्या है। अगर ये प्रश्न पूछा जा रहा है, अगर लघुत्तम के साथ आपको सार्थक शब्द भी दिया जाता है या दोनों विशेष विशेषण लगा के आपको प्रश्न पूछा जा रहा है, तो इसका उत्तर आपका शब्द होगा, ध्वनि नहीं होगी। क्योंकि अगर केवल आपको लघुत्तम इकाई पूछी जाती है तब आपका उत्तर ध्वनि होगी, लेकिन जब आपको लघुत्तम के साथ सार्थक इकाई पूछी जा रही है तो आपकी शब्द होगी, क्योंकि जो ध्वनियाँ होती हैं वो सार्थक और निरर्थक दोनों होती हैं। हम जो भी हम आवाज़ निकालते हैं, हमारी जो भी ध्वनि होती है, उन सार्थक का मतलब होता है कि कभी वो हमें अर्थ प्रदान करती है और कभी हमें अर्थ प्रदान नहीं करती। लेकिन जो हमारे शब्द होते हैं, जिन शब्दों को हमारे इन समाज द्वारा मान, मान्यता प्राप्त हैं, जिन शब्दों का हम भाषा विज्ञान में अध्ययन करते हैं, जिन शब्दों को हम पढ़ते बोलते हैं, तो इन शब्दों का कोई ना कोई अर्थ अवश्य होता है। पेन कहने से हमारे मस्तिष्क में क्या संरचना उत्पन्न होती है, ये एक संरचना उत्पन्न होती है, एक हमें अर्थ प्रदान करती है कि पेन शब्द कहने से हमारे, हमें क्या पता चल रहा है कि हमें एक ऐसी संरचना की बात हमसे की जा रही है। जैसे घर, भवन, खेत, मैदान, सब कहने से हमारे मस्तिष्क में अलग-अलग संरचनाएँ जो हैं हमारे मस्तिष्क में पैदा होती हैं। तो ये सब किसके कारण होती है? शब्दों के कारण होती हैं और शब्दों के सार्थक शब्दों के कारण होती है, एक अर्थ प्रदान करने वाले शब्दों के कारण होती है। अब इन शब्दों के रचना में, इन शब्दों की संरचना में जो महत्वपूर्ण भूमिका होती है वो उपसर्ग, प्रत्यय, समास आदि की होती है। तो जो उपसर्ग होते हैं, ये उपसर्ग जो हैं ये एक ऐसी भाषिक इकाइयाँ हैं जो कि शब्द के प्रारंभ में लग करके एक शब्द को एक नया अर्थ प्रदान करती हैं। जैसे मान लीजिए धर्म शब्द है, धर्म शब्द के आगे अगर अ उपसर्ग लगा देते हैं तो क्या बन जाता है? अधर्म बन जाता है। ऐसे ही गंध शब्द के आगे अगर सु उपसर्ग लगा देते हैं तो क्या बन जाता है? सुगंध लग बन जाता है। तो उपसर्गों का स्वतंत्र प्रयोग नहीं होता है, लेकिन ये शब्द के साथ मिलकर के एक नए शब्द का, एक नए शब्द और एक नए अर्थ जो हैं वो बनाते हैं। अब जो बात आती है प्रत्यय की, तो जो प्रत्यय होते हैं, प्रत्यय भी एक इस प्रकार की एक भाषिक इकाई होती है जो कि शब्द के अंत में प्रयुक्त होती है, जिसका प्रयोग शब्द के अंत में होता है। जैसे हम अगर सफल में अगर ता प्रत्यय लगा देते हैं तो क्या बन जाता है? सफलता बन जाता है। सफल का अर्थ अलग होता है और सफलता का अलग अर्थ जो होता है वो अलग होता है। ऐसे ही साहित्यकार शब्द अगर हम लिखते हैं तो साहित्यकार शब्द में क्या है? कार जो है हमारा प्रत्यय है, तो साहित्य शब्द हो गया और साहित्यकार जो है शब्द प्रत्यय लगने के बाद बनता है। साहित्य का अर्थ क्या है? जो लिखा गया, जो भी साहित्य है, जो भी लिखित रूप में, जो लिखित रूप में जो पाठ है उसे हम क्या कहते हैं? साहित्य कहते हैं। लेकिन साहित्यकार क्या है? साहित्य को लिखने वाला। तो इस प्रकार अर्थ जो है वो परिवर्तित हो जाता है।
अब अगर हम समास की बात करें तो जो समास होते हैं, समास में क्या होता है, दो शब्द आपस में जुड़ करके, आपस में मिल करके एक नए शब्द का निर्माण करते हैं। तो जब ये प्रक्रिया होती है तो इसे हम समस्त पद या समास कहते हैं। जैसे माता और पिता, दो अलग-अलग शब्द मिल करके माता पिता बन जाते हैं, या फिर राजा का पुत्र, ये तीन शब्द मिलकर के राजपुत्र बन जाते हैं। तो इस प्रकार शब्द जो हैं आपस में मिल करके छोटे शब्दों का निर्माण जो है वो समास में होता है। और इन इसी प्रकार शब्द संरचना में उपसर्ग, प्रत्यय, समास आदि का महत्वपूर्ण स्थान होता है, महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इनके बिना जो है भाषा की संरचना जो है वो पूरी नहीं हो सकती। अगला हम आप पढ़ेंगे पद, वाक्य, प्रोक्ति, अर्थ आदि को। आ, ये हमारी भाषा संरचना को लेकर के पहला वीडियो है। आ, इससे आप भाषा की संरचना को आप अच्छे से समझ सकते हैं। आगे भी आप इसके जो भी आप दो तीन वीडियो में जब भी एक कंप्लीट हो पाएगा वो आगे अपलोड करूँगी, तो आप उसे भली भांति देखिएगा। और इसके अतिरिक्त अगर भाषा संरचना को लेकर के कोई प्रश्न आपको कभी प्रतियोगी परीक्षाओं में आता है और आप कंफ्यूज होते हो, या फिर कोई प्रश्न आपको किसी किताब में मिलता है जिसका उत्तर आपको नहीं मिल पा रहा है, तो ऐसे प्रश्नों को आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। उत्तर देने की मैं आपको कोशिश करूँगी। आज के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।